बिसमिल्लार्प्राइब अस्सालाम वालेकुम दिस अस्गर अली प्रॉम वर्चुल यूश्टी आफ पाकिस्तान वेलकम बैक इन एन्वीव माड्यूल्स आजके इस सेशन में हम थर्ड क्विरी सीखेंगे इस अबाउट कोडिंग क्वेरी यह 16th सेशन है इस से पहले हमने व इससब्सक्राइब झोड़ विए इक करले थेसर आपके तो आपके सामने एक यूजर इंटरफेस अगेन आपकी डिटेल्ड व्यू के अंदर ओपन हो जाएगा तो इस इस दी कोडिंग क्वेरी इसकी यूजर इंटरफेस आपके सामने ओपन है और अब मैं आपको सिखाऊंगा कि इस क्वेरी को रन कैसे किया जाता है हम अगेन इसके अंदर इस क्वेरी को रन करेंगे जो हमारे आर्टिकल्स हैं फ्रांग एंट नोट सबसे पहले आपने क्या करना है कि यह आपके पास एक ऑपशन दे रहा है जिनाफ बाद इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने नोट नोट आ गए अच्छा मैंने नोट में से किस-kis nodes को इस query में मैं include करना चाहता हूं मैंने ये फस्त three nodes को select किया entrepreneurial, entrepreneurial behaviors और entrepreneurship को ये वो nodes हैं जो already आप create कर चुके हैं और ये आपके nodes के folder में शामल हैं, list में शामल हैं, मैंने three nodes select किये और उससे पहले any selected node का option choose किया था, अब next आपने क्या करना है, next यहां से plus के sign पे मैं click करूँगा, click करने के बाद आपने देखा कि same tab एक और मेरे पास available हो गई है, और मैं क्या करूँगा, any selected node की जगा option करूँगा, any case where, अब ये बड़ी important बात आप ये देखें, मैंने क्या किया, first tab के अंदर मैंने जो आपके three times full stop का निशान है, उस पे click करूँगा, अब ये मेरे पास cases की classification में ले गया, जो classification हमने create की थी, articles के लिए आपको याद होगा, और articles के लिए, वो articles जो end note से import किये थे, उनकी type of articles के नाम से हमने classification generate की थी, मैंने इस पे click किया, plus के sign पे, अच्छा जैसी मैंने plus के sign प attributes शो कर दी है, मैं कहूँँगा जी मुझे सरफ type of study में interested है, type of study पे click करने के बाद मैंने okay किया, और जैसे ही okay किया, आपने देखा कि type of study, वसले type of articles, classification है, type of study उसका attribute है, equal value मैंने का यहाँ पे click करूँगा, empirical, अच्छा ये देखें, ये वो classification है जो आपने create की थी, अपने articles के अब मैंने इसको कहा क्या, आसल में query मैं क्या run करना चाहूँ, मैंने का जिनाब, ये जो three nodes हैं, जो यहाँ पे मैंने select किये हैं, entrepreneurial, entrepreneurial behavior और entrepreneurship, इन के बारे में मुझे सिरफ उन studies की राये बताएं, जो जिनको मैंने tag किया है, empirical, जिनकी classification empirical है, उनका क्या argument है, चुँके nodes तो already create किय जा चुके है, अब आप बात समझ चुके होंगे, कि सर्फ हम उनसे ये पूछना चाहा रहे हैं, कि जो articles जिन पर tag empirical है, चुँके already classification की जा चुकी है, मुझे सिर्फ उन articles में ये बताएं, कि इन three nodes के बारे में कौन कौन सा text मौजूद है, मैं query run करूंगा, अपने जैसे query run की, तो ये देखें, results आपके सामने है, इसने सिर्फ वो articles जिन पो आपने classify किया था, empirical, उन articles में जो text है about these three nodes, वो आपके सामने ले आया है, अच्छे, यहाँ पे ये इसकी summary है, सबसे पहला टैप, summary में देखें, तो ये four articles ऐसे हैं, जिन के अंदर इन three nodes के बारे में, चुँके ये four articles, अच्छे, यहाँ पे सारे क्यों नहीं appear हुए, ये बड़ी important बात है, ये जरा सोचें, कि सारे article क्यों नहीं appear हुए, वो इसलिए appear नहीं हुए, कि empirical article सिर्फ ये चाहा रहे है, बाकी कौन से हो सकते हैं, theoretical, अच्छे, यहीं पे मैं आपके लिए करता हूँ, मैं अगर इसको theoretical करूं, तो मैं देखों, result मेरे पास क्या रहते हैं, ये देखें, total हमारे पास seven articles हैं, seven में से three को हमने categorize किया theoretical, four को categorize किया empirical, तो ये देखें कि अगर हम first empirical को run करें, तो empirical articles की जो आपका content है about these three nodes, ये three nodes हैं, उनके बारे में ये query हमारे सामने है, तो ये तो थी summary, सबसे तेरा reference वो हमें बता रहा है, इन notes के बारे में, second, third और fourth articles, इसी तरह अगर हम references में जाएं, तो ये exact वो आपको reference wise text भी निकाल के देदेगा, और third option है हमारे पास यहाँ पे PDF, इसी query के अंदर, और ये वो different articles हैं, जिनके अंदर ये word appear हो रहे हैं, जैसी ये first है, यहाँ पे आपके सामने highlight कर देगा, जो notes आपने select किये थे, ये देखें, जिन-जिन notes का, जो text आपने यहाँ से choose करके, वहाँ पे draw किया था, notes के अंदर जो आपने text put किया था, उसको यहाँ पे show कर देगा, अगर इन articles में से कोई text है, अब जाहर है, ये select हुए है, तो उनके अंदर text है So this is how we can run a coding query, और सबसे important जिसको मैं समझता हूँ, ये coding query है, क्यों ये जरूरी है, क्यों important है, उसकी reason ये है, कि आप तमाम demographic analysis is query के तुरू कर सकते हैं, ये तो था nature of article, अगर मैं यही देखना चाहूँ, अगर मैंने interviews किये हैं, let's say, और interviews के अंदर मैंने, जो मेरे respondents हैं, हमका demographic भी note किया है, like उनकी age, qualification, experience, तो मैं ये भी देख सकता हूँ, कि age-wise लोगों की क्या perception है, about some nodes, या construct, मसलँ 20-30 सार वालों की क्या रहे है, 30-40 वालों की क्या रहे है, इसी तरह experience-wise categories मैं बना सकता हूँ, So, this is how we can see how much coding query is important in qualitative data analysis, अब जैसे मैंने procedure बताया, इस तरीके से coding query को run कर सकते हैं, अच्छा, यहां पे एक और बड़ी important बात, मसलँ ये जो results हाई हैं, अगर मैं इसमें से मजीद note create करना चाहूँ, yes, you can do it, आप इस पर right click करें, select all करें, again right click करें, store query results पे आपने जाना है, जैसे ही मैं इस पर click करूँगा तो ये मुझसे पूछ लेगा, create as new node या merge करना किसी और मैं, तो मैं कौँगा, जी नहीं, new, फिर वो मुझसे पूछेगा कि notes कहां, किस location में आप save करना चाहते हैं, मैं नोट में जाके, again, यहां पर मुझे उसको name देना पड़ेगा, और चु यह coding query के results मेरे सामने हैं, so this is how we can run a coding query by using NPO software, thank you very much for watching this video, alaafir